नमस्कार खुशामदीद दूसी वेखरे ओ गलां ते गीद एक इनसान दी पहचान की है उदे कम उस दा हुनर ओ की कुछ कर गुजरदा है ओ की कुछ करके विखौदा है उस दे हुनर दा विकास हुनदा है उस दे हुनर दे मताबिक कम मिलता है एक इनसान दी सब तो वड़ी सजा की है कि उदा हुनर जाया हो जाए उदा टैलेंट वेस्ट हो जाए किसे नल भी इस्तिति नहीं होनी चाहिए दी सो इसे चीज नू त्यानविच रखके प्लेस्मेंट्स दा कॉंसेप्ट यूनिवरस्टी दे विच कॉलेजिस दे विच डिवेल्प किता गया ल्यांदा गया क्योंकि जो विद्यार्थी है जो स्कूल तो कॉलेज वाल हुनदा है एक बिल्कुल अलग महौल हुनदा है वक सानू प्रेरित करन लई सानू इस दिशा देवाल ज्यान देन लई आज इस स्टूडियोस दे विच मौजूद ने दॉक्टर घजल प्रीद आरनेजा ट्रेनिंग और प्लेस्मेंट ओफिसर शहीद पगत सिंग स्टेट उनिवरस्टी फिरोस्पर स्वागत खुशामदीद प्रोग्राम गलात गीत विच्ट्वाड़ा आरनेजा साब जो प्लेस्मेंट दा प्रोसेस है कई बार साड़े विद्यार्थी वाकफ नहीं है इस प्रोसेस तो एक इस तरह सारी केरिया हुंदी है इस बारे सानु समझाओ के प्रोसेस अफ प्लेस्मेंट की है जदो विद्यारती बार्मी दे एक्जाम दे लन्दा है उस तो बाद ओहो एडमिशन लेंड दी बी टेक दे कोर्सिस करन लई कॉलेज भी चानदा हो ता उस दा ब्लैक मैंड होंदा है उसनो नहीं पता होंदा के केड़े कोर्सिस बैंड ओफ मांड होजा की है है उजदा चुकाव कि सपासे है उते उस वस्ते केड़ी फील्ड लाब दाएक रहेगी ताह जो उसनों अच्छी नोकरी भी मिल सके प्लेस्मेट भी मिल सके सो वो एड्मिशन सहल भी जानदा है साधी उनिवस्टी वेच असी कैरियर कांसलर बठाय होंदे हन् करियर से इंटर्स पुस्च सेंटर्स फिल्ड नो मिमन knew उकिर्स नहीं बाईनघयर करण गे तो वन देख जुआ ब्रांची विलन बाईक य्याось computer engineering, BTEC, electrical engineering, BTEC, mechanical engineering, BTEC, civil engineering, BTEC, chemical engineering, and B architecture. So, हर इक दी अपनी-अपनी subjects दे वेच अलग-अलग bent of mind दे कर दे हैं कोछ बच्चाना मैट्स वाल ज्यादा चुका हो होंदा है ता असी होनो computer science and engineering ली प्रेरित कर दे हैं कोछ बच्चाना फिजिक्स जा मैस दोना वाल चुका हो होंदा है फिर होनानो इंटिरियो डेकोरेशन वाल फिर होनानो वसी सुझेस्ट कर दे हैं की भी आर्किटेक्चर फिर होना तो भी पुछ देहां के तवाड़ी लाइकिंग की दर है जोबी जेड़े बच्चे कुछ बच्चे सॉफिस्टिकेटिड जोब्स पसंद कर देहां ता सी होनानो आई-टी सेक्टर आर रریलेटेड जोब्स जिस तरह सरक्ट बिर्फरक ब्रांशीज बीटेक्ट कर देहां जिस तरह हार्ड कोर्स्टिक थे खड़े हों के कम करना हैं करना तो तो खरिंत ब्रांश इस तरह ऑदे बच्चे नहों गाइड करदे हां ते वह बच्चा बांच स्लेक्ट करदा है तो ब्रांच चेंज करने ऑप्शन वी होंदी है दूसरे साल वीच सो जो दो बच्चे दो अच्छा थ्रूआउट बी टेक दी डिग्री असी कैरियर कॉंसलर्स उसनों लगाय होने हैं फिफ्टीन तो लेके वी बच्चे आंदे ग्रोप वीच साओ बच्च बच्च ना रुलेटे लाइड रेटे लाइड लाइड रेटे उस्टल ना रेलेटे वो कंसलर्स उननों प्रोपर गायड कर देयां उनना दी ओपर चीप कंसलर्स भी होंदा है ता जधो पोंच दिया है ज्यां सर्क्ट ब्रांच इस होनिया बी टेक्स, CSE, EC, एमक्त ब्रा प्रोसेस दिकल करिये तहां सब्तों पहला कंपनीज अना दा रिटन टेस्ट लेंदे हैं दूसरे नंबर ते उनना जी डी कर दें तीसरे नंबर ते इंटर्व्यू हों दिया है पहला टेक्निकल राउंड होंदा है फिर एचा राउंड होंदा है तो यह सारे प्रोसेस हैं कुछ कंपनीज कट्शोट भी कर देंने हैं अलिजिबिल्टी क्राइटीरिया होंदा है कुछ कंपनीज ने 70 परसेंट कट आफ रखी होंदा है कुछ ने 65 परसेंट या 60 ते उस दे अकोर्डिंग बच्चा उस कंपनी दे वीच बैठ दा है अते साथ कॉलेज युनिवर्स्टी दे वेच मोस्ली 80 परसेंट बच्चे जड़े हैं आई-टी इंडस्टी ना रिलेटेट व प्लेस हो रहे हैं ते जड़ी दूसरे बच्च अंपनीज आंदी हैं मेकानिकल ना रिलेटेट से एट समेस्टर दे राउंड आंदी है क्योंकि उनना न जे कर आपाँ प्लेस्मेंट्स दिकाल करिये दूरिंग कोवेट पीरियोड राइट सर बड़ा अद्बुद्ध तुसी एक्स्पिरियंस दिता है सानू सो इदेच बड़ा सेंस्टिप पॉइंट होंदा कि कई वर बच्चे देखा देखी सब्जेक्स लाइं देने स्ट्री जिसना मैं आप जिननों दसे दो तरां दे उनना दे चैक करदा है उनननों गाइट करदा है पहला उनननों बच्चे बलु कॉलर जोब नों पसांद कर दे हन कि वइड गॉसह दे अकोरिएट असी गाइड कर दे हन, नैचरली एह है अपना चुकाव होंदा है कि जड़े स्ट्रीम देविच साथे फ्रेंड ने एड्मिरिशन लई असी भी उस फ्रेंड च लई एड्मिरिशन पर दो हैं एक दिल नाल सोचना एक माइन नाल सोचना चाहिए बड़ा चुनौती पूरण काम है थ्वाड़ा सो इस वकट चुनौती यह है कि पंजा देविच सबतों पहला गाल करिये था बेरोजगारी एक बहुत ही महतवपूरण ते समवेधन शील मुदा है इस गल ता अंदाजा इस गल तो लगाया जा सकता है कि जुदों में कोई एलेक्शन होंदे हैं चाहे ओ स्टेट लेवल दे होन असेंबली एलेक्शन होन चाहे ओ बेरोजगारी दी दर है उस 16.6% है नेशनल बेरोजगारी दी दर 10.2% है तो एक एक एग्जामपल में तो अदिनाल शेर करना जावांगा कि 2016 दे विच पंजाब पुलिस दे विच पर्ति दी पोस्ट हैं सामया निकलियां सां उस दे विच 7 लग एप्लिकेशन हैं अगेंस पोस्ट पोस्ट ऑफ 7,418 दी कई गुणा जादा कई गुणा जादा सात लाख पोस्ट आ यह अधे अलिजिबिलिटी क्राइटिरे से 10 प्लस 2 पास तो जे विच दे विच दे लाख एप्लिकेशन हैं जड़े ग्राजुएट प्रोस्ट प्रोस्ट ग्राजुएट से को ने सरकारी नोक्रियां दी अगर जे आंकडें दी गल करिये ता 1980 दे विच, 80 दा जड़ा सेंसस डेटा होया सी गा, उस दे according 2.6 लाक सी गया, 2011 दा जड़ा सेंसस डेटा सी, उस दे विच पौने 4 लाक सरकारी मुलाजम तायनात सी पंजाब विच, तो बाद दो जार उनी दे वेचे 3.5 लाक सा है, जा मौर और लेस्टेबल, एए इंकरीज नहीं हो सकता है, आपर नोक्तर नहीं पौनेशन वादरी है, लगातार पर इह सरकारी नोक्रीश नहीं पर आपनू अल्टर्नेटिव वे आउट्स देखने पैंगे, के बच्चेयान दी करन्दी यह कम करन्दी सानु इज़त करनी चाहिए उसे तरह ही जो एजुकेशन दा लेवल है उदी भी सानु इज़त करनी चाहिए तुछ तुसी देख रहे हो के अपलाई करनी चाहिए जिदि यहां तुसी दोहजार सोला निया पोस्ट जिकर कीता है सो स्किल डिवल्पमेंट आ वाला पाउने जो फर्स्ट स्टेप है जो गौर्मेंट स्किल डिवल्पमेंट स्कीम चला रही है उदा किन्ना कसर पहरे है और विद्द्री किन्ना यह नेचनल स्किल डीवल्पमेंट मेशन दे अदा आरते किती है किती कि अपया है ते बेसिक लिए नेचनल स्किल डीवल्पमेंटमेंट मेशन ने जेड़ा कॉंसेट मोडल चांची जानी Senior दे वेच उथे एडुकेशन पॉलसी जडी लेख यान देगी जी उजदे वेच उनने कंपस्री करती एडुकेशन फॉर नाइन ने दी मारक इडुकेशन फेलोपलेफ्मेंत है सटोफ्ट लेच ने अननो म मेचेंरी प्रवाइट की बंते मरंट अजनने's केल्यं गपडिशन पेलोपिशनी नेू प्नका इस धेलोपमेंट मिशन शेटर गोर्मेंट वोलों चलाईय हैं skill development schema अते पंजाब गोर्मेंट वोलों चलाईयां skill development schema एक उंब्रेला दे अंडर आगयां थाकि विद्यारती चाहे ओ शेहरी खेतर दा होए जाहे ओ पेंडू खेतर दा होए उनको पॉब्लोम नावें सारी हैं प्रॉलम दा सल्यूशन को एक अम्प्रेला दे अंडर मेल जावे ते ऐसे विज जे स्कीमा दे काल करी है तेन मेन स्कीमा चल रही है है पहली स्कीम है फुर रूरल एरिया पेंडू खेतर दे बच्चेयां वास्ते नोजवान पीडी वास्ते ओ है दीन दयाल उपाध्याई ग्रामीन कोशल जोजना जी द दूसरी स्कीम चल रही है फोर अर्बन स्टुडेंट्स ओव है दी अवाई एन यू एम जी तो ओ अर्बन एरिया दे पीपल वस्ते है ते तीसरी जडी चल रही है स्कीम हो चल रही है प्राइम मिनिस्टर कोशल विकास जोजना जी प्राइम मिनिस्टर कोशल विकास जोजन उना दी स्किल ड्वल्पमेंट करवाई जान दी है, वो मतलब के हर तरहां दी एक तरहांनल कैटेगरी, हर तरहां दा कोर्स कवर हो रहा है, ते जिस तरहां कार पेंटरी कोर्स हो गया, बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग हो गी, C&C अपरेटर हो गया, मोटर वाइंडिंग दा कोर्स हो गया, होटल मनेज्मेंट कोर्स हो गया, कार पेंटर कोर्स हो गया, पिलमबर कोर्स हो हो सकता है दसवी में हो सकता है बारभी वस्ते भी कोड़स है इवन ग्रेजूएशन भी कोड़स है हर वरक दे बच्चे वास्ते स्केल ड्वल्प्मेंट कोर्स से क्रवाये जाने हम और उस तो बाद उना नो नो नोकरी लगवाऊन देवेच भी मदद किती जान दी है. कि विद्यार्थी इंट्रेस्ट ले रहे ने देवेच जे अपन गल करिया आंक्डेया दी ता बानवे परसेंट जेडे इंडियन जेडे पारती हैं ओ स्किल डेवल्पमेंट गाप देविच मिस्मैच हो रहे हैं. ते 96% ब्राजील जेड़ा पहले नमबर ते इंडिया जेड़ा है का दूसरी नमबर ते तो स्किल गैप की होंदा है के कंपनी दी रिक्वार्मेंट एक्स्पेक्टेशन हो हैं ते बच्चा जेड़ा कॉलेज तो पढ़के आया है उस दा स्किल लेवल कुछ हो एक गैप इसली है क्योंकि बच्चे नूँँ चेल टेकनो老oजी लेटेस्ट टेकनोलोजी ते को लिड अभुद्डिय इसली नि करेग है उनोनन स्लेबस इस नूँ प्रेक्टिकल ट्रेनिंग कटल लेबाटरी दे फ़ल जादा फोकस ना करना अच्छा जवजआ बच्चेश दी श्स साथी उनिवस्टी वेच एना दोना चीज़ां देऊ पर काफी वाक आउट किता है अपग्रेड किता है ते चेक भी असी रख देहान के बच्चा प्रोपर ट्रेनिंग करें क्योंकि ट्रेनिंग देवेच उस चीज़ी का आट जेडिया फुल्फिल किती जा सकती है जड़ी इ विशेश करके जो बच्चे आना रुजान है चुकाओ है पंजाबियां दा खास करके विदेश चाट जाना लेकिन उठे जाके फिर एक दिमाग दो हत जादा काम करनवारे हो जान देने उठों दी एकॉनमी नो फाइदा होंदा है साधी एकॉनमी नो फाइदा नहीं मिलना जड़के सारा रोजगार एकॉनमी ना जुड़िया होया ही कॉनसेप्ट है सोचियो एकनॉमिक सोचियो पॉलिटिकल दो ही चीजा इकठिया चल दिया ने सो विदेश जानवाल जो आज भी रुजान है की विचार ने तो हड़े सब तो पहला मैं एक तो आड़ना शेयर करांगे के जलंदर देवेचे ही के टलन पेंट देवेच गुरदवारा है बाबा ने हाल सिंग जी उस गुरदवारे दी विशेष्टा ये है के ओथे विदेश जान दी अर्दास किती जान दी है हुं सो उसे सबी हर ने मैं एक चले एक जान पेंडु के पेंड़ु खेतरतों जिडे उनिशेश संबवे तो पहला बाऊ गई क्योंकि वो सक्सेस स्टोरी बनी वो कामजाब है उना ने मेनत की थी ते उन अर्बन एरिया दे मिजोर्टी जा रही है जा अपां गल कर यह आंकड़िया दी ता पिछले दो साला दे वेच एराउंड वी परसेंट उचाला आया विदेश जान वेच पूरे हिंदुस्तान सो इना जादा पंजाब दे विच क्रेजा बार जान दा सो बैसिकली जड़े बच्चे बाहर जा रहे हैं मेहनत कर देया ना थे बार जाके सेटल हो रहे हैं वो अपने स्किल दे अकोर्डिंग जा रहे हैं पंजाब दा जो पेंडू खेतर है उथे बेरोजगारी बहुत जादा है या रोजगारी स्थिति काफी माड़ी कही जा सकती है पंजाब दे विच पेंडू खेतर दे विच रोजगार बेरोजगारी जादा है कंपेर टू अर्बन एरिया ते एक कई मुल्टिपल फेक्टर जिस तरह स्वाइल फर्टिलिटी कटना वाटर टेबल डिप्लीट होना अपना बच्चे जड़े हन ओ फार्मिंग नो चाटके होर किते लाब रहे हन जिस सरकार दी भी पॉलिसी एही हुंदी है के फार्मिंग सेक्टर तो क्योंकि एस दी जे विच पंजाब परसेंट खेती दे नाल जुड़े होई लोग हन अथे अठाई परसेंट जी डी पी दा कॉंट्रिबूट कर दे हन जिस विचों नो फीज दी यडी कॉंट्रिबूशन ओर डेरी फार्मिंग देते हैं जी बिलकुल सो बहुत मिसमैच है ऐसा मतलब है भी आमदन दी कमी है खेती नाल जुड रही है लोग भी है किने कम करनवाने ते कम भी है गाए पर पैसा नहीं है असी एक सर्वे करवाया सिगा भी बाहर क्यों जा रहे हैं तो उस दे विच फिफ्टी फाइव परसेंट जीड़े रिस्पॉंडेंट्स दीगे उनना ने किया कि असी बाहर इस करके जाना जाना जा है बाहर है ओना दे विच फची परसेंट ने किया कि असी जड़े नोकरी दे लैई बेरोज़गारी दे समस्या तो करके बाहर जा रहे हैं ते रुमेनिंग किया कि पेरेंट्स पेज रहे हैं क्योंकि यह डरग्ज वेचा जड़ा है गा नश्यार विचना पर जाना पर सकरक पर नोड़ने शुरू तो ही अंग्रेजा ने आन तो पहला ही साड़ी वेवस्ता अर्थ वेवस्ता यह रही है। अर्थ वेवस्ता अर्थ वेवस्ता यह रही है। यह रही है। वेवस्ता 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 यह रही है। पंजाब गोवर्मेंट ने पिछले चार सलना वेच बहुत यतन किते हैं बच्यानू रोजगार्द वाउन वेच। पहले नमबर ते गाल करिये था। जिनने वी एम्प्लोइमेंट एक्सचेंजी सी। उनना दा नवीनी करन करके DBEE बना देते गए हैं। डिस्टिक ब्यूरो ओफ एम्प्लोइमेंट एंटर एंटरप्राइसिस। वोथे बहुत ज्यादा फसिलिटी देती हैं। जिस तरह एक कॉई बच्चा किसी गल्थ एजेंट दे हाथ फास गया है। तां कि उसनों प्रोपर कॉंसल करके उसनों फीज दसी जासके ऑपना दस दा के मैं आज कोलेज विच ए एज उनिवरस्टिवीच आप कोरस चेंज एडमिशन लेनी है। ताह ओ थे counseling किती ही जान दी है So एक बहुत important जड़ा रोल है होना था के ओहो जिनने हमी local level ते government jobs निकल दी है जी जी Local level ते government jobs निकल दी है ओना दी notification ओना दी through ही हो दी है ओ first come first serve basis थे application forward कर दे हैं जिस तरह एक post बदले वी applications सांच इस तरह दास post निकलिया हन ताह हो 200 applications अगे forward करणगे पेरेंट भी पागनू एक 200 applications हो किस तरह ओप कर दे हैं जेडे पहलना बच्या ने register करवाया होंदा employment exchange नामदर्ज करवाया होंदा first come first serve basis थे होना नो forward किती है जानिया ते हर मेंने और रोजगार में ले भी लगा रहे हैं so एक हो गया एक दूसरा पंजाब सरकार ने बहुत अच्छा हुदम लिया है 2018 दे विच चना ने घर कर रोजगार और कारोबार मिशन दे स्थापनागर के ए society act दे अंडर रिस्ट्रक्टर वाया स्थावाथ करवा सकती हैं एते एमप्लाइर। थी इंपोईर्स थी हो रिजिस्टर्ण एन एते आने एक मंच दे उननुठो lou जूसर évidemment कर दे अनने प्रफौइल करें उननने प्रफाइल जो हो अपनी फिलब कर दें अपनी कौने कीलल लेवल तो उजे अकोडिंग उना दे डैशबोर्ड दे नोक्रियां आ जानी है तो सिंगल क्लिक दे नाल उना दे नोक्रिय वस्ते अपलाई हो जाना है तो तोड़ा ये बहुत अच्छा जवाब है कि हर मुसीबत दा हर समस्या दा हल है मैं एक अपना परसनल एक्सपिरियंस शेयर करना चाहाँगा असी जिसना कई बच्चे पास ओट होई मैं एजुकेशन नाइन विच नाइटी ए ओनवार्ड जागा तो साधा पहला बैच दा बच्चा जड़ा कुलवन सिंग एड प्रेजंड ओडी सी तरन तरन साहब जदो उना दी बदली होई जलंदर तो हूँ एज एडी से कम कर रहे संग अते फिरोजपूर बीच बदली होई तो मेरी सैंसर्स दे विच मास्टर ट्रेनर दी डूटी लगी होई इसी इस्टिक लेवल ते सो मैं जड़ों ट्रेनिंग लेके आया चंडी करता हूँ ता साथी मास्टर ट्रेनर देना मीटिंग करवाईगी तो उस मीटिंग दे वेच चेर जड़ी सीगी ओ कुलवन सिंग ने की ता जड़ो मैं अपनी इंट्रॉड़क्शन देन ली खड़ा होया मास्टर ट्रेनर वा बेहत शुक्रिया के तुसी आके स्टूडियोस देवेच बच्चेया नाल स्टुडेंस नाल एजानकारी शेर कितिया और साथे वलों तुहानू सारे नुश्यों पेच्छामा के तुसी भी बिजनस लीडर बनो स्वायरोजगारवाल वदो अपने कुदरती गुनांदा वि झाल